नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे चैनल comics life में। शुरू करते हैं manojcomics की एक और मज़ेदार कॉमिक्स, MAUT KA TRISHUL। MAUT KA TRISHUL, लेखक BIMAL CHATTERJEE, चित्रांकन TRISHUL COMICO। पिछले अंक पाताल की जादूगरनी में हमने देखा कि अजय विजय नाम के दो मित्र किसी गांव में एक झोपड़ी में रहा करते थे। अजय एक महाजन के यहाँ नौकर था और विजय एक सेठ के यहाँ। दोनों अपना अपना कार्य बड़ी मेहनत और ईमानदारी से करते थे। एक दिन जब वे काम से लौटे तो उन्हें अपनी झोपड़ी अपने स्थान से गायब मिली। तब आस पड़ोस वालों से पूछने पर पता चला कि जिस जगह पर उनकी झोपड़ी थी वह जगह एक सेठ ने खरीद ली है और अब वह वहां एक कारखाना लगा रहा है। वे सेठ से मिले और अपनी जगह वापस करने को कहा तो सेठ ने उन्हें पाँच सौ रुपये लाने को कहा। दोनों अपने अपने मालिकों के पास गए और अपना जमा किया पैसा मांगा। उनके इनकार करने पर विजय ने, जो काफ़ी बलिष्ठ था, उन्हें मारा और अपने पैसे लेकर वे दोनों एक मैदान में आकर सो गए। परंतु सुबह एक तेज आवाज़ सुनकर उनकी नींद टूट गई और वे अपने आप को सैनिकों से घिरा पाकर हतप्रभ से रह गए। लेकिन जब सैनिकों ने उन्हें बंदी बनाना चाहा तो वे उनकी तलवार और भाले लेकर उन पर टूट पड़े और उन्हें मौत के घाट उतार दिया। लेकिन किसी तरह एक सैनिक बच निकला। फिर यह सोचकर कि वह सैनिक अन्य सैनिकों को न बुला लाए, वे उनके घोड़ों पर सवार होकर तेजी से अनजानी दिशा की ओर भाग निकले और एक अति सुंदर उद्यान में पहुंच गए। उद्यान में पेड़ों पर लटकते फलों और बहते झरने को देख उनकी भूख और प्यास दोनों जाग उठी। विजय ने तुरंत ही कुछ फल तोड़ लिए। फिर अजय ने जैसे ही एक फल खाया, वह बुरी तरह चीखने चिल्लाने लगा और चिल्लाता हुआ पास के तालाब में कूदकर विजय की नजरों से ओझल हो गया। तभी वहां कुछ कंकाल प्रकट हुए और भयानक भयानक आवाजें निकालकर विजय को डराने लगे। लेकिन विजय ने बड़ी बहादुरी से उनका मुकाबला किया और तालाब के रहस्यों के बारे में सोचने लगा। तभी उसमें से एक राक्षस निकल कर आता है। विजय का और उसका भयंकर युद्ध होता है, जिसमें राक्षस परास्त हो जाता है। विजय उससे अपने मित्र के बारे में पूछता है तो वह उसे बताता है कि अजय पाताल की जादूगरनी द्वारा कैद कर लिया गया है और अगर वह उसे बचाना चाहता है तो उसे बाबा मटका देव के पास जाना पड़ेगा। विजय तुरंत ही वहां जाने के लिए तैयार हो जाता है। तब वह राक्षस उसे एक जादुई घोड़ा देकर बर्फ के पर्वत पर समाधि लगाए बैठे बाबा मटका देव के पास भेजता है। अब आगे विजय घोड़े पर सवार काफी समय तक उड़ता रहा। अचानक उसे बड़े जोरों से प्यास लगने लगी। उसने नीचे झांका। वाह, वह रही नदी। पहले नीचे उतरकर प्यास बुझाऊं, फिर आगे बढ़ूंगा। अगले ही पल उसने घोड़े को उस नदी के किनारे उतार लिया और चुल्लू से पानी पीने लगा। परंतु अभी वह जी भरकर पानी पी नहीं पाया था कि एक अदृश्य हाथ ने उसका हाथ पकड़ लिया। अरे!
विजय ने अपने हाथ को छुड़ाने की भरपूर चेष्टा की, परंतु वह सफल नहीं हो पाया और वह हाथ उसे पानी के भीतर ही तेजी से एक ओर खींचता हुआ ले चला। उफ, पता नहीं किसने मेरा हाथ इतनी मजबूती से पकड़ रखा है कि छुड़ा पाने में असफल हूँ। नदी के भीतर काफी गहराई में पहुंचते ही विजय के कानों में सहसा संगीत की मधुर धुन टकराने लगी। ओह, यह मधुर संगीत की आवाज कहाँ से आ रही है? अभी विजय उस मधुर संगीत के बारे में सोच ही रहा था कि अरे जलपरियां, वे मेरी ही ओर आ रही हैं। तभी पानी की एक लहर ने उसे सीधा खड़ा कर दिया। शीघ्र वे परियां उसके निकट आ पहुंची। नमस्कार, हम अपनी महारानी की ओर से अपने माननीय अतिथि का स्वागत करती हैं। यह सब कुछ देख विजय आश्चर्य से भर उठा। सुंदरी, आप लोग कौन हैं और पानी के भीतर यह कौन सा लोक है तथा आप किस महारानी की ओर से मेरा स्वागत कर रही हैं? आप इस समय परी लोक में हैं श्रीमान, और हम लोग यहाँ की रानी चंद्रवती की सैनिक हैं। आइए, महारानी अपने महल में आप ही का इंतजार कर रही है। मेरा इंतजार? वह क्यों? यह तो वही बताएंगी। हाँ, मैं इतना ज़रूर बता सकती हूँ कि आपको उन्हीं के आदेश पर लाया गया है। आइए मेरे साथ इस फूल पर सवार हो जाइए। इनकार करने की कोई गुंजाइश नहीं थी, अतः विजय उस परी के कमल पर सवार हो गया। उसके सवार होते ही सभी परियां जिधर से आई थी उधर ही वापस लौट पड़ी। आश्चर्य है, पता नहीं फिर कौन सा नया चक्कर शुरू होने जा रहा है। मुझे तो जल्द से जल्द बर्फ के पर्वत पर पहुंचना था। कुछ दूर पहुंचने पर विजय को एक विशाल गुम्बद के आकार का महल दिखाई दिया जो चारों ओर से बंद था। ओह, काफी विचित्र एवं अद्भुत महल है। जैसे ही वे उस गुम्बदाकार महल के निकट पहुंचे, वहां एक सुंदर सा दरवाजा अपने आप बन गया और वे सब फूल रूपी वाहनों से उतरकर उसमें प्रवेश कर गए। महल के अंदर की वैभवता देखकर विजय दंग रह गया। चारों ओर हीरे मोती पन्ने लगे हुए थे और उन्हीं के प्रकाश से सारा महल प्रकाशित हो रहा था। वाह, कितना भव्य है यह महल! मैंने तो ऐसा महल सपने में भी नहीं देखा। उसके बाद न जाने कितने कक्षों को पार कर आखिरकार वे एक ऐसे भव्य कक्ष में पहुंचे जहां एक उच्च स्वर्ण सिंहासन पर जल परियों की रानी चंद्रवती आसीन थी। हमारे दरबार में अतिथि का स्वागत है, आइए यहाँ विराजिए। धन्यवाद परी रानी। लेकिन जैसे ही विजय रानी के बराबर वाले सिंहासन पर बैठा, अन्य खाली पड़े सिंहासन भी भर उठे और उन पर कोई न कोई परी बैठी दिखाई देने लगी। शायद वे सभी राज दरबारी थी। अतिथि, शायद तुम यह जानने को आतुर होंगे कि तुम्हें यहाँ इस तरह क्यों बुलाया गया है। हाँ महारानी, मैं अत्यंत उत्सुक हूँ। कृपया आप जल्दी ही अपना प्रयोजन बताएं।
क्योंकि मैं किसी विशेष कार्य हेतु कहीं जा रहा था कि आपने रोक लिया। हम जानते हैं अतिथि कि तुम किस कार्य से जा रहे थे, इसीलिए तो हमने तुम्हें रोका है, क्योंकि कालकेतु नामक राक्षस के जीवित रहते हुए तुम कभी अपने मकसद में कामयाब नहीं हो सकते। राक्षस कालकेतु? मैं कुछ समझा नहीं रानी जी, आपको जो कहना है साफ साफ कहिए। तो सुनो, राक्षस कालकेतु रानी चंडाली का ही सहायक है। वह तुम्हें किसी भी हालत में उस बर्फ के पर्वत तक नहीं पहुंचने देगा जहां कि तुम जा रहे हो। इसलिए बर्फ के पर्वत पर पहुंचने से पहले तुम्हें उसको समाप्त करना होगा। ओह, लेकिन वह मुझे मिलेगा कहाँ? वह आज से ठीक तीन दिन बाद हमारे देश में आएगा, तब तुम उसे मार सकते हो। वैसे भी भविष्यवाणी के अनुसार उसकी मौत तुम्हारे ही हाथों लिखी है। लेकिन वह आपके देश में भला मेरे हाथों मरने के लिए क्यों आने लगा? इसके पीछे भी एक कारण है। वह हर एक वर्ष पश्चात हमारे देश में आता है तथा हमारे राज परिवार के एक सदस्य को मारकर खा जाता है। अब हमारे पूरे खानदान में केवल मैं और मेरा छोटा भाई कुंवर भूषण ही बचे हैं। आज से तीसरे दिन वर्ष पूरा हो जाएगा और वह मेरे भाई को खाने आएगा। आश्चर्य है, क्या आप चमत्कारिक शक्तियों की स्वामिनी होने के बावजूद भी उसे नहीं मार सकती? हमने कहा ना, उसकी मौत केवल तुम्हारे ही हाथों लिखी है, इसीलिए तो हम तुम्हारे यहाँ आने का इंतजार कर रहे थे। परंतु मैं उस मायावी राक्षस को मारूंगा कैसे? उसकी जान उसके माथे में है, तुम्हें किसी प्रकार उसके माथे को फोड़ना होगा, बस वह मर जाएगा। और हाँ, वह आग से बहुत डरता है। हम्म, अब समझा, यानी उसकी मौत आपके और मेरे अर्थात हम दोनों के लिए लाभदायक है और इसी कारण आप मुझे यहाँ खींच लाई हैं। ऐसा मुझे मजबूरी के कारण करना पड़ा है। ए नेक बहादुर नौजवान, उसके लिए मैं तुमसे क्षमा चाहती हूँ। ठीक है, मैं उसका वध करने के लिए तैयार हूँ। आप मुझे वह स्थान दिखा दें जहाँ से उसके आने की संभावना है। महारानी उसे लेकर एक विशाल मैदान में पहुंची। यह है वह स्थान जहाँ से कालकेतु हमारे राज्य में प्रविष्ट होगा। हम्म, तो मुझे उससे यहीं भिड़ना होगा, लेकिन उससे मुकाबला किस प्रकार करूंगा? फिर विजय कोई ऐसा उपाय सोचने लगा जिससे वह किसी तरह उसके कंधे पर पहुंचकर उसका माथा फोड़ सके। सोचते सोचते एकाएक उसके दिमाग में एक उपाय आया और उसका चेहरा प्रसन्नता से खिल उठा। महारानी जी, अब आपको चिंता करने की कोई ज़रूरत नहीं। मैं आपको वचन देता हूँ कि वह राक्षस आपके भाई का बाल भी बांका नहीं कर पाएगा। ओह, लेकिन करोगे क्या? यह आप मुझ पर छोड़ दीजिए। बस आप मुझे कोई ऐसा तरल पदार्थ जुटा दीजिए जो तुरंत आग पकड़ता हो। ठीक है, मैं अभी ऐसे तेल का प्रबंध किए देती हूँ।
उसके बाद परी रानी अपने महल वापस लौट गई और विजय को काफ़ी मात्रा में शीघ्र जलनशील तेल भिजवा दिया, जिससे विजय मैदान की चार दीवारी को अच्छी तरह भिगोने में व्यस्त हो गया। यही करते करते विजय को तीन दिन बीत गए। तीसरे दिन की रात विजय अपना पूरा काम निपटाकर एक पेड़ के नीचे जा बैठा और राक्षस काल केतु के आने की प्रतीक्षा करने लगा। हथियार के रूप में उसके पास केवल भाला था और रोशनी के लिए एक जलती हुई मशाल। आज उस शैतान राक्षस को खत्म करके कल सुबह ही बर्फ के पर्वत की ओर रवाना हो जाऊंगा। पता नहीं इस समय मेरे मित्र पर क्या बीत रही होगी। अभी उसे पेड़ के नीचे बैठे हुए कुछ ही समय बीता था कि एक भयानक अट्टहास से समूची परी नगरी कांप उठी। हा हा हा, ओ, वह आ गया। विजय उस राक्षस से जरा भी भयभीत नहीं हुआ और उसने उठकर जलती हुई मशाल अपने हाथों में ले ली। फिर जैसे ही राक्षस उड़ता हुआ मैदान के बीचों बीच पहुंचा, विजय ने मशाल को पूरी शक्ति के साथ चार दीवारी की ओर उछाल दिया। अगले ही पल आए दीवारों से उठती भीषण आग की लपटों को देख राक्षस भयभीत हो इधर उधर भागने लगा, परंतु दीवारों से इतनी ऊंची लपटें उठ रही थी कि वह उन्हें पार कर वापस नहीं लौट सका। उफ, जरूर यह किसी की शैतानी लगती है, मैं उसे जिंदा नहीं छोड़ूंगा। फिर भाग निकलने का कोई मार्ग न देख जैसे ही राक्षस काल केतु मैदान में उतरा, विजय अपना भाला संभाल कर उसके सामने आ खड़ा हुआ। अरे दुष्ट राक्षस, आज तू मेरे हाथों नहीं बच पाएगा, तेरी मौत ही तुझे यहाँ खींच लाई है। हम्म, तो यह सब तेरा ही किया धरा है। ठहर, मैं तुझे अभी मजा चखाता हूँ। राक्षस ने वृक्ष उखाड़कर विजय पर फेंका, परंतु विजय भी राक्षस से कोई कम ताकतवर नहीं था। उसने वृक्ष को एक हाथ पर रोका और पूरी शक्ति के साथ वापस राक्षस पर फेंक मारा। अरे बाप रे, वह भी ताकतवर है। राक्षस ने अपने आप को वृक्ष की चपेट में आने से बचाना चाहा, लेकिन बचा ना पाया। उफ! फिर इससे पहले कि पेड़ के नीचे से राक्षस निकल पाता, विजय एक ही छलांग में उसके सिर पर जा पहुंचा और आई भाले के एक ही भरपूर वार से उसने राक्षस का माथा फोड़ दिया। राक्षस कुछ देर पीड़ा से चीखता हुआ छटपटाता रहा, फिर उसने दम तोड़ दिया। उसके मरते ही एक ओर से परी रानी के साथ बहुत सी परियां प्रसन्नता से किलकारी मारती हुई वहां आ पहुंची। वीर अतिथि जिंदाबाद, वीर विजय अमर रहे। हम और हमारी प्रजा सदा तुम्हारे आभारी रहेंगे। ए बहादुर नौजवान, उस राक्षस को मारकर तुमने हमारे खानदान पर बहुत एहसान किया। ऐसा कहकर मुझे शर्मिंदा न कीजिए रानी जी, मैंने जो कुछ किया उसमें मेरा भी स्वार्थ था। मैं चाहता हूँ कि कल भोर होते ही अपनी मंजिल की ओर रवाना हो जाऊं। यह कैसे हो सकता है भाई विजय? कम से कम कुछ दिनों तक तो हमें मेहमान नवाजी करने का मौका तुम्हें देना ही होगा। क्षमा चाहता हूँ कुंवर जी, यदि मैं शीघ्र से शीघ्र चंडाली के राज्य में नहीं पहुंचा तो वह मेरे दोस्त का खून पी जाएगी।
सभी ने विजय से कुछ दिन रुकने का काफी आग्रह किया, लेकिन विजय नहीं रुका। अतः अगले दिन जब वह वहां से जाने लगा तो रानी समेत सभी उदास हो उठे। तुम हमें हमेशा याद रहोगे ए बहादुर नौजवान। रक्षा के लिए उसने रानी से एक तलवार जरूर ले ली थी। जब विजय परिदेश से निकलकर नदी के किनारे पहुंचा तो उसे मायावी घोड़ा वहीं खड़ा मिला। शुक्र है कि घोड़ा मौजूद है, वरना फिर परेशानी में पड़ जाता। वह तुरंत उस पर सवार हो फिर एक बार बर्फ की पर्वत की ओर उड़ चला। पलक झपकते ही कई पहाड़ों, नदियों, समुद्रों और जंगलों को पार करने के पश्चात सहसा घोड़ा धीरे धीरे नीचे उतरने लगा। विजय ने चौंक कर जब नीचे देखा तो उसे सफेदी ही सफेदी सर्वत्र दिखाई दी। ओह, शायद यही बर्फ का पर्वत है। विजय का सोचना ठीक ही था, वही बर्फ का पर्वत था जिसके विषय में चंडाली के गुलाम राक्षस ने उसे बताया था। घोड़े के पर्वत पर उतरते ही विजय नीचे उतर आया और बाबा चित्रकूट की तलाश में इधर उधर नजरें दौड़ाने लगा। पता नहीं इस विशाल पर्वत पर बाबा कहाँ समाधि लगाए बैठे होंगे। लेकिन तभी वह घोड़े की हिनहिनाहट सुनकर चौंक कर बुरी तरह उछल पड़ा। अरे यह क्या, घोड़ा मोम की तरह पिघल रहा है। विजय लाख कोशिश करने के बावजूद भी घोड़े को नहीं बचा पाया और उसके देखते ही देखते घोड़ा पानी बनकर गायब हो गया। उफ, यह तो बहुत बुरा हुआ। अब मैं यहाँ से जल्दी लौटकर चंडाली के राज्य में कैसे पहुंचूंगा? खैर, फिलहाल मुझे लौटने की चिंता छोड़ बाबा की खोज करनी चाहिए। शीघ्र ही अत्यधिक ठंड के कारण उसकी हड्डियां कड़कड़ाने लगी। उफ, इतनी जबरदस्त ठंड का सामना करना पड़ेगा, यह तो मैंने सोचा भी नहीं था। यदि जल्दी ही बाबा न मिले तो मेरी यहीं समाधि बन जाएगी। अचानक उसके दिमाग में एक विचार बड़ी तेजी के साथ उभरा। कहीं चंडाली के राक्षस ने मुझे मरवाने या बदला लेने की भावना से तो इस पर्वत पर नहीं भेजा? ओह, तब तो निसंदेह मुझसे बड़ी मूर्खता हुई। यदि उसकी यही भावना थी तो बाबा चित्रकूट से मिलने की बात सोचना एक और मूर्खता होगी। हे ईश्वर, अब मैं क्या करूं? वापस लौटना भी तो अब इतना आसान नहीं। अभी विजय इसी उधेड़बुन में पड़ा यह सोच ही रहा था कि वह क्या करे और क्या नहीं, कि तभी उसे एक भयंकर गर्जना सुनाई दी। ओह, यह भयानक आवाज किसकी हो सकती है? कहीं कोई नई मुसीबत तो नहीं आ रही? शीघ्र ही उसे एक तरफ से एक भयानक एवं विचित्र बर्फीला जानवर आता दिखाई दिया। उसे देखते ही उसने झट अपनी मयान से तलवार निकालकर हाथ में ले ली। ऐसा जानवर तो मैंने अपनी जिंदगी में कभी नहीं देखा। पता नहीं भाग्य और क्या क्या रंग दिखाना चाहता है। विजय अभी उस भयानक किस्म के जानवर को देखकर आश्चर्यचकित हो ही रहा था कि वह जानवर एकाएक उछलकर उस पर आ पड़ा। अरे! विजय अपने बचाव के लिए और कुछ तो नहीं कर सका, बस उसने दोनों हाथों से उसकी कमर थाम ली। क्योंकि वह जानवर एक झटके से उसके ऊपर आया था, इसलिए विजय उसके बोझ को नहीं संभाल पाया था और दोनों तेजी के साथ एक दूसरे को थामे बर्फ पर लुढ़कने लगे थे। दोनों चूंकि उस समय ढलान पर थे, इसलिए एक चट्टान से दूसरी चट्टान पर गिरने लगे।
अंत में जब एक बर्फीली चट्टान से टकराकर उन दोनों का लुढ़कना बंद हुआ तो विजय ने पूरी ताकत लगाकर अपने आप को उस जानवर के बंधन से आज़ाद किया और तलवार संभालकर जल्दी से उठ खड़ा हुआ। फिर इससे पहले कि जानवर उठ पाता, खचाक! जानवर को तो उसने मार दिया, लेकिन उसकी भी हालत कम बुरी नहीं थी। इसके हाथों मरने से तो मैं बच गया, लेकिन कड़कड़ाती ठंड और थकान से मेरी मौत निश्चित है। तभी विजय के दिमाग में एक विचार आया और वह झटपट तलवार से उस जानवर की खाल उतारने लगा। शायद इसकी खाल की गर्मी मुझे इस कड़ाके की ठंड से बचा ले। शीघ्र ही उसने जानवर की खाल उतार कर शरीर पर ओढ़ ली। तुरंत ही उसे खाल के गुणों का आभास हुआ। अब उसे जरा भी ठंड नहीं लग रही थी। वाह, अब ठीक है, मैं आराम से आगे बढ़ सकता हूँ। और विजय फिर आगे बढ़ चला।
तो यह थी अब तक की कहानी। आगे की कहानी जानने के लिए बने रहें मेरे साथ। और हाँ, मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें।
धन्यवाद।